आप सभी इस वक्त बात करेंगे यहाँ पर एक शानदार स्टॉक के बारे में जो स्पेशलिटी केमिकल का बिजनेस करता है दोस्तों, और इसकी लिस्टिंग भी अभी फिलहाल ही हुई है, तो इसमें यहाँ पर इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए क्या, उसके बारे में बात करेंगे। और कंपनी के जो क्वार्टर फोर के रिजल्ट आए और कंपनी ने जो डिविडेंड दिया दोस्तों उसके बारे में डिस्कस करेंगे, और कंपनी वैल्यूएबल है या नहीं उसके बारे में आपको बताना चाहूँगा। अब देखिए लक्ष्मी ऑर्गेनिक की बात करें दोस्तों तो इसके पास जो बिजनेस मॉडल है और उनका जो बिजनेस का पोर्टफोलियो है उसमें थोड़ा बहुत अच्छा ही वेटेज देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पर एक कंपनी आगे बढ़िया परफॉर्म करेगी क्या, उसके बारे में यहाँ पर डिस्कस कर लेते हैं। और इम्पोर्टेंट जो यहाँ पर इसके एनालिसिस के फैक्टर है जो लॉजिक के साथ देख लेते हैं तो पता चल जाए दोस्तों इस कंपनी में वैल्यू कितनी है। और देखिए जो लिस्टिंग फिलहाल हुई है कंपनी की तो उसमें आगे इंप्रूवमेंट के चांसेस है या नहीं ये पता आपको होना चाहिए। तो दोस्तों फर्स्ट टाइम विजिट किया तो लाइक सब्सक्राइब कर लेना, ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो आपको यहाँ पर फ्री ऑफ कॉस्ट में मिलेंगे। पहले बात करेंगे इस कंपनी में जो इंटरेस्टिंग चीज़ें देखने को मिलती है उसके बारे में। देखिए दोस्तों इसमें सबसे पहला एडवांटेज आपके पास होना चाहिए और आपको ये मालूम भी होना चाहिए कि कंपनी ने अपना एक भी शेयर कहीं पर भी गिरवी रखा नहीं है। बोल तो प्लेज एक भी शेयर नहीं रखा, बोल तो अच्छी बात है, कंपनी क्वालिटी वाली है, कंपनी के पास पैसे अवेलेबल है, इसलिए कंपनी कहीं पर भी शेयर गिरवी नहीं रखती है। अब देखिए इसमें एडवांटेज की बात बताना चाहूँगा। इसमें देखिए पिछले लास्ट थ्री मंथ में इसमें देखिए पूरी तरीके से टू पॉइंट सेवेंटी परसेंट का यहाँ पर खुद म्यूचुअल फंड ने स्टेक बढ़ा दिया। बोल तो कंपनी में वैल्यू है इसलिए तो यहाँ पर म्यूचुअल फंड ने दोस्तों स्टेक बढ़ा दिया है। तो बढ़िया बात है कि कंपनी में जो यहाँ पर बड़े-बड़े एनालिस्ट होते हैं वो इन्वेस्ट कर रहे हैं, बोले तो कंपनी में यहाँ पर अच्छे तरीके से इंप्रूवमेंट देखने को मिलेगी। अब इसके फाइनेंशियल ट्रेंड की बात करें, जैसे रेवेन्यू और अदर जो प्रॉफिट होता है उसके बारे में, ये सभी फिगर्स थाउजेंड इन करोड़ में दोस्तों, इसको आपको यहाँ पर पता होना चाहिए। क्या होता है, मिस्टेक होना नहीं चाहिए, हम जो सीख रहे हैं या हम यहाँ पर अंडरस्टैंडिंग कर रहे हैं चीज़ों को उसके बारे में हमें पता होना चाहिए। अब देखिए दो हज़ार अठारह से लेकर दो हज़ार इक्कीस तक की बात करें तो कंपनी देखिए पूरी तरीके से आपको बताना चाहूँगा प्रॉफिट के मामले में जीरो पॉइंट जीरो एट जो कंपनी का करोड़ों में प्रॉफिट था वो बढ़कर दोस्तों देखेंगे जीरो पॉइंट थर्टीन हो चुका है। बोलते तो कंपनी का ऑल अराउंड यहाँ पर दो सालों में या तीन सालों में देखेंगे तो गजब का परफॉर्मेंस देखने को मिला है। और जैसे हम यहाँ पर रेवेन्यू की बात करें उसी तरीके से कंपनी का रेवेन्यू भी ग्रोथ में यहाँ पर देखने को मिलता है। बोलते तो company all around financial trend की बात करें लक्ष्मी ऑर्गेनिक का परफॉर्मेंस अच्छा है दोस्तों। अब देखिए जैसे ये कंपनी लिस्ट हुई है फिलहाल ही, तो इसमें क्या होता है जो चेंजेस हुए अभी तक अभी अपडेट नहीं हुए हैं। तो यहाँ पर देख लेना जो आपको यहाँ पर शेयर होल्डिंग पैटर्न देखने को मिल रहा है पूरी तरीके से यहाँ पर अभी फिलहाल का है। आगे यहाँ पर जैसे इसके क्वार्टर वन के रिजल्ट आएंगे तब ये अपडेट हो जाता है। इसमें देखिए फॉरेन निवेशक जो है उनके पास पाँच परसेंट के ऊपर का स्टेक है। म्यूचुअल फंड यहाँ पर उनके पास भी तीन परसेंट के करीब का ही राउंड फिगर में स्टेक देखने को मिलता है। इंश्योरेंस कॉर्पोरेशन उनके पास देखिए zero point six nine percent का स्टेक है। डी I S यहाँ पर जो डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशनल investor होते हैं उनके पास two point six six percent का स्टेक है।
अभी देखिए सभी के सभी investor देखिए इसमें इन्वॉल्व है, ऐसा नहीं कि कोई investor नहीं है बड़ा या साथ साथ कंपनी के प्रमोटर के पास कोई स्टेक नहीं है। खुद जो कंपनी के प्रमोटर है दोस्तों उनके पास 73% का राउंड फिगर में स्टेक देखने को मिलता है। बोले तो कंपनी में वैल्यू है और ये हमें शो होता है कि जो बड़े investor है उनके पास भी, और दोस्तों जैसे यहाँ पर हम प्रमोटर की होल्डिंग भी देखें उस पर से भी पता चलता है। अभी इस कंपनी के जो एक्सेलेंस परफॉर्मेंस है, बिजनेस मॉडल की बात करें तो कंपनी देखिए बल्क क्वांटिटी बोल तो ज़्यादा क्वांटिटी में जो केमिकल होते हैं उसका प्रोडक्शन करना, साथ साथ दोस्तों देखिए इस कंपनी के पास जो सबसे ज़्यादा यहाँ पर बड़े तरीके से बिजनेस चलता है उसके बारे में बताना चाहूँगा। स्पेशलिटी केमिकल दोस्तों और मैन्युफैक्चरिंग करती है अल्कोहलिक केमिकल का। अब देखिए अल्कोहल में भी आप यहाँ पर ज़रूर अंडरस्टैंडिंग करना, मैं आपको बताना चाहूँगा ऐसा कोई प्रोडक्ट ही नहीं दोस्तों जिसमें केमिकल यूज़ नहीं होते। केमिकल का थोड़ा तो भी यहाँ पर परसेंटेज उसमें रहता ही है, तब तक उसका क्रिएशन ही होता नहीं है। तो यहाँ पर आप देख लेना, या जैसे अल्कोहल की बात करें, वाइन जो होते हैं उसके बारे में बता रहा हूँ, यहाँ पर आप ज़रूर देख सकते हैं कि इनके बहुत ही ब्रांडेड जो यहाँ पर यहाँ पर केमिकल की बात होती है तो यहाँ पर एक कंपनी प्रोवाइड करती है। अब यहाँ पर और भी फार्मास्यूटिकल से रिलेटेड भी बात हो या स्पेशलिटी केमिकल जो होते हैं उनसे रिलेटेड भी कंपनी का वर्क चलता है। बोले तो अंडरस्टैंडिंग वाली बात अच्छी समझ में आनी चाहिए आपको कि कंपनी का पोर्टफोलियो जो बिजनेस का है वो क्वालिटी वाला है। यहाँ पर आप देख लेना फार्मा कंपनी को भी अपना यहाँ पर पूरी तरीके से वेटेज देती है केमिकल का। यहाँ पर इंक मैन्युफैक्चरिंग के भी रिलेटेड जो काम करती है, जो आपको यहाँ पर बताना चाहूँगा, बहुत से अदर कंट्रियों में भी इसका केमिकल सप्लाई होता है, यहाँ पर आप देख भी लेना। और यहाँ पर एक कंपनी स्पेशलिटी केमिकल के लीडिंग कंपनी में भी आती है, तो वेटेज अच्छा ही है। और यहाँ पर हम जैसे इसके मार्केट कैप की बात करें तो कंपनी अभी फ़िलहाल छोटी है दोस्तों, बड़ी ज़रूर बनेगी, इसलिए इस कंपनी का बिजनेस भी जैसे जैसे इंप्रूव होगा उसी तरीके से इसका यहाँ पर हमें परफॉर्मेंस भी बढ़ते नजर आएगा। 5803 करोड़ का कंपनी का मार्केट कैप और करंट देखेंगे दो सौ उन्नीस रुपये पर शेयर चल रहा है। और इसका यहाँ पर फिफ्टी हाई लो की बात करें, देखिए इसकी लिस्टिंग जो यहाँ पर वन हंड्रेड फोर्टी थ्री रुपीज़ पकड़ सकते हैं हम, लिस्टिंग हुई है। और देख लेना वहाँ से स्टॉक पूरी तरीके से टॉप देखेंगे 240 के करीब का टॉप किया है। तो बोलते तो यहाँ पर परफॉर्मेंस बढ़िया ही है। और इसका जो यहाँ पर रिटर्न ऑन इक्विटी देखे दोस्तों वो भी सत्रह का देखने को मिलता है, फेस वैल्यू टू की है। कंपनी ऑल अराउंड यहाँ पर भी जैसे कि हम मार्केट कैप की बात करें उसमें परफॉर्मेंस में अच्छी है, स्मॉल कैप की है, ये आपको पता होना चाहिए। अब देखिए जो रिजल्ट है दोस्तों इस बार के कंपनी के ईयरली बेसिस पर बहुत अच्छा है। अब यहाँ पर ज़रूर देख लेना 2020 में मार्च महीने में पिछले साल और इस बार 2021 में मार्च महीने में रिजल्ट की बात करें तो कंपनी का परफॉर्मेंस देखिए सेल्स में 18% से ग्रोथ दोस्तों, और नेट प्रॉफिट की बात करें 55% से, बोले तो आउटस्टैंडिंग तरीके से मैं नंबर वन कहूँगा, क्योंकि देखिए कंपनी ने ईयरली बेसिस पर बहुत अच्छा ही परफॉर्म किया है। इतने छोटे स्टॉक से दोस्तों ऐसा यहाँ पर अच्छा परफॉर्मेंस बोलते तो शो करता है कंपनी का वैल्यू अच्छा ही है। और जैसे यहाँ पर थोड़ा आपको बताना भी चाहूँगा कि इस कंपनी के क्वार्टरली बेसिस पर जो रिजल्ट है उसमें हमें थोड़ा कमी देखने मिली। ये क्वार्टर थ्री के रिजल्ट दोस्तों और ये क्वार्टर फोर के रिजल्ट, तो इसमें देखिए कंपनी की सेल्स ज़रूर बढ़ी है, बट जो प्रॉफिट होता है कंपनी को फ़ायदा होना चाहिए वो थोड़ा यहाँ पर हमें डाउन देखने मिला है ट्वेंटी थ्री परसेंट से। ये भी चीज़ें आपको याद रहनी चाहिए। जैसे यहाँ पर हम इसके 2016 से लेकर 2020 तक के परफॉर्मेंस की बात करें 79 करोड़ रुपए कंपनी कमाती थी, कैश फ्लो की बात कर रहा हूँ, कैश फ्लो इसके पास था, वो बढ़कर इस बार देखिए कितना होगा, 200 करोड़ के करीब है। बोले तो कंपनी ने 2016 से लेकर अभी तक थोड़ा बहुत इंप्रूवमेंट में अपना बिजनेस लाया है और कमाई भी बढ़ाने की कोशिश की है। अब देख लीजिए दोस्तों, आपको यहाँ पर बताना चाहूँगा एफडी से अच्छा इसमें रिटर्न मिलेगा, पॉइंट अच्छा है एंट्री के लिए। साथ साथ यहाँ पर देखिए जो यहाँ पर प्रॉब्लम होती है, जैसे प्लेज शेयर ज़्यादा होने चाहिए, ऐसा होगा तो प्रॉब्लम। साथ साथ यहाँ पर हम A S M list, G S M list, ऐसे लिस्ट में भी नहीं है और सेबी से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम भी नहीं है। जैसा क्या होता है, कोई स्टॉक दौड़ता ज़्यादा है, कभी यहाँ पर गिरता ज़्यादा है, ऐसा कोई भी यहाँ पर प्रॉब्लम नहीं है, ना ऑपरेटर उसमें देखने को मिलते हैं। अब देखिए इसके जो एडवांटेज की बात करें, company has reduce debt, company is almost debt free दोस्तों, सबसे एडवांटेज वाली बात। और जो investor ये इस वीडियो को यहाँ पर समझ रहे हैं और देख रहे हैं उनको समझ में आता ही होगा मैं क्या आपको चीज़ें बता रहा हूँ। और कंपनी देखिए पिछले सा-, पाँच साल की बात करें thirty six percentage C H R का यहाँ पर गुड प्रॉफिट ग्रोथ के देखने को मिलता है। बोले तो कंपनी क्वालिटी वाली है। प्रमोटर के होल्डिंग के साथ बात करें दोस्तों तो यहाँ पर लास्ट क्वार्टर में यहाँ पर उनके पास से 23% का स्टेक कम हुआ है। अब देखिए जो लिस्टिंग हुई दोस्तों, ये चीज़ आपको यहाँ पर पता होनी चाहिए। लिस्टिंग के बाद क्या होता है, जो शेयर की क्वांटिटी जो होती है उनके पास का स्टेक जो होता है वो बेचा जाता है। IPO के थ्रू जब भी ये सभी लिस्टिंग होती है तब यहाँ पर डिवाइड होते रहता है, परसेंटेज फिक्स होते रहता है रिटेल investor के लिए, म्यूचुअल फंड के लिए, एफ I S के लिए, तो ये चीज़ें देखने मिलती है। और कंपनी के बारे में देखेंगे तो लास्ट यहाँ पर जो आ, सेल्स है थोड़ा यहाँ पर 11% से डाउन देखने को मिली है पिछले 5 सालों से। अब यहाँ पर देखिए लक्ष्मी ऑर्गेनिक के जो परफॉर्मेंस देखेंगे दोस्तों तो लिस्टिंग यहाँ पर मार्च महीने में 26 मार्च को यहाँ पर होते हुए देखने को मिली पूरी तरीके से 186 रुपये पर, और स्टॉक देखिए 219 पर ट्रेड कर रहा है। और मुझे लगता है जो IPO में इन्वेस्ट कर कर बैठे हैं वो कंटिन्यू भी ज़रूर कर सकते हैं दोस्तों। अब इसके यहाँ पर डिविडेंड की बात करें तो कंपनी ने डिविडेंड भी दिया है पूरी तरीके से, यहाँ पर आपको बताना चाहूँगा 50 पैसे का। और यहाँ पर एक बात जो एडिशनल आपको पता होनी चाहिए कि देखिए कंपनी में जब भी इसके रिजल्ट आते हैं तो खाली रिजल्ट नहीं देखना, उस कंपनी के रिलेटेड कुछ चीज़ें होती है उसको भी समझ लेना। देखिए यहाँ पर रिजल्ट आता है, बाद में डिविडेंड का अनाउंसमेंट होता है, और कंपनी जो यहाँ पर दोस्तों रिकॉर्ड डेट के बारे में बताती है, हम इस दिन तक ये जो डिविडेंड है उसके बारे में बता देंगे, देने के जो यहाँ पर वो प्रोसेस होती है उसके बारे में बता देंगे। और दूसरी बात दोस्तों बताना चाहूँगा, यहाँ पर उन्होंने किया है कि approval proposal to set up only own subsidiary company, एक कंपनी स्टैब्लिश करने वाले जिसका यहाँ पर उन्होंने इसमें पॉइंट भी रखा है जो यहाँ पर मीटिंग हुई थी उसमें। तो I hope मुझे लगता है कि आप लक्ष्मी ऑर्गेनिक के बारे में समझ चुके होंगे कैसा स्टॉक है, कैसी कंपनी है और क्या इसके डिटेल है। Thank you so much दोस्तों, वीडियो अच्छा लगा होगा तो यहाँ पर लाइक सब्सक्राइब कर लेना। Thank you.